तो भाई क्लासिक्स खेलो या कस्टम्स, हर बंदा DBS चला रहा है और भाई तुम भी कभी ना कभी तो DBS से ज़रूर मरे होगे। और भाई सच बताऊं तो यार DBS से मरने का दुख ना भाई नेक्स्ट लेवल पे होता है, क्योंकि भाई तुम घंटों घंटों ट्रेनिंग ग्राउंड में ट्रेनिंग करो और भाई लास्ट में बंदा तुम्हें DBS चिपका के चले जा रहा है, तो भाई गुस्सा तो तुम्हें भी आएगा ही ना। तो भाई आज की इस वीडियो में ना मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि अगर तुम्हारा ओपोनेंट DBS use कर रहा है तो तुम उसको किस तरीके से मार सकते हो या फिर किस तरीके से उस बंदे से बच सकते हो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो भाई अगर तुम्हारे ओपोनेंट के पास DBS है ना तो तुम्हें कभी भी उस पर पतली जगह से रश नहीं करना है। फॉर एग्जांपल भाई ये पतली सी एक गली टाइप है और भाई यहाँ पे ना अगर मेरा ओपोनेंट मेरे पे रश करता है तो मुझे अपना एम ज़्यादा एडजस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि भाई मुझे तो बस कवर से थोड़ा सा बाहर निकल के बंदे को सिर्फ दो गोली मारनी है और भाई बंदा नॉकआउट हो जाएगा। और भाई भले ही आपका एम कितना भी अच्छा हो, आपका मूवमेंट कितना भी ज़्यादा अच्छा हो, भाई अगर आप DBS वाले के सामने ऐसे पुश करोगे ना तो भाई आप मरने ही वाले हो। और एग्जाम्पल के तौर पर आप अपार्टमेंट की स्टेयर्स वाली फाइट को ले सकते हो या फिर आप लोग डोर टू डोर फाइट्स को भी ले सकते हो। भाई DBS वाले बंदे के पास हमेशा एडवांटेज रहेगा अगर आप एक पतली सी जगह से उस बंदे पे रश करोगे। तो अभी तुम लोग सोच रहे होगे कि यार bixi भाई अब बंदा अगर DBS लेके अंदर बैठा हुआ है कमरे में तो अब इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम उस पर रश ही ना करें, भाई कुछ तो तरीका होगा ना उस बंदे को मारने का। तो भाई देखो सीधी सी बात है, अगर तुम्हारे पास है शॉटगन तो तुम बंदे को तब गोली मारोगे जब बंदा कवर से पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी यहाँ पे आप लोग देखो मेरे पास DBS है, सामने वाला बंदा जैसे ही पूरा कवर के बाहर आया उसने पूरी बॉडी एक्सपोज की, मैंने तभी गोली चलाई। अगर बंदा यहाँ पे छोटी सी पीक देता ना तो शायद ही मैं गोली चलाता, और अगर मैं गोली चला भी देता ना तो भाई बंदा मेरी DBS की दो गोली में नहीं मरता, क्योंकि भाई बंदे को अगर पूरी की पूरी गोली लगती है ना भाई बंदा तभी नॉक होता है। और भाई आप लोग यहाँ पे देखो दूसरा बंदा आया, मैंने दूसरे बंदे को भी पूरा कवर के बाहर आने दिया तभी मैंने गोली चलाई। और भाई हर बंदा ऐसा ही करता है। तो भाई अगर तुम्हारे सामने बंदा DBS लेके बैठा है और तुम उस बंदे पे पुश नहीं कर सकते, तुम्हें पता है अगर तुमने पुश किया तो तुम मरोगे, तो तुम्हें हमेशा स्मॉल पिक्स का यूज करना है। क्योंकि भाई अगर आप लोग छोटी पीक दोगे तो अगर बंदे के पास एआर होगी ना तो एक टाइम के लिए बंदा स्कोप खोल के आपको मार देगा। पर भाई अगर आप स्मॉल पीक करोगे और बंदे के पास शॉटगन होगी ना तो बंदे को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगी आपको मारने में, और मोस्ट ऑफ the time आप ही वो फाइट जीतने वाले हो। और भाई अगर आपकी पीक्स बहुत ज्यादा खराब है, आप छोटी पीक्स नहीं दे पाते हो, तो भाई मैंने उसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है how to master invisible peek, और भाई डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन में उस वीडियो को मैं लिंक लगा दूंगा, तो इस वीडियो के बाद आप उस वाली वीडियो को भी देख लेना। बाकी अभी हम चलते हैं अपने सेकंड पॉइंट पे। तो भाई सबसे पहले तो तुम ये क्लिप देखो, अभी ये एक competitive मैच की क्लिप है, मेरे पास DBS है और भाई सामने वाला बंदा क्या करता है, उसको पता है मेरे पास DBS है, फिर भी भाई वो मुझे बाहर आके मारता है। उसके पास अच्छा खासा कवर है फिर भी वो बाहर आ रहा है मुझे मारने के लिए। और भाई इसकी जगह मैं होता ना अगर, तो मैं क्या करता, मान लो मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और भाई सामने से DBS वाला बंदा मेरे ऊपर पुश कर रहा है, तो सीधी सी बात है बंदे का ना रश करते हुए एम एग्जैक्ट इस जगह पे होगा, और अगर मैं इसी जगह पे ना भाई कवर के बाहर आके उस बंदे को मारूंगा तो भाई बंदा एक गोली में मुझे मार देगा। तो मैं कवर के बाहर आके इस तरीके से बंदे को कभी भी नहीं मारूंगा। मैं क्या करूंगा, अपना एम एनिमी के हेड लेवल पे रखूंगा और भाई फायरिंग करते हुए कुछ इस तरीके से पीछे आऊंगा।
अब इससे क्या होगा कि भाई एनिमी तो मेरे ऊपर रश कर रहा है तो भाई वो मेरे एंगल पे आता रहेगा और भाई मैं क्योंकि बैकवर्ड मूवमेंट दे रहा हूँ तो मैं एनिमी के एंगल पे बिल्कुल भी नहीं आऊँगा, क्योंकि भाई जो बंदा तुम पे DBS लेके रश कर रहा है ना वो कवर के थोड़ा आगे एम रख के चलेगा, ताकि भाई तुम कवर से बाहर निकलो और वो तुम्हें मारे। पर भाई अगर तुम कवर के आगे जाने के बजाय तुम पीछे की तरफ को जाओगे ना तो सामने वाले बंदे को ना बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी तुम्हें मारने में। और जहां पहले आपके उस फाइट को जीतने के चांसेस सिर्फ टेन परसेंट थे, अभी आपके जीतने के चांसेस हो जाएंगे फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट। और यार अभी तुम लोग बोलोगे कि bixi भाई हमारे पास ना लो एंड डिवाइस है, तो अगर हमारी सिक्सटी परसेंट चांसेस भी हुए ना जीतने के तो भी हम उस फाइट को हारने वाले हैं, क्योंकि भाई हमारा तो फ़ोन ही लैग मार जाता है ना। तो चलो भाई अभी मैं तुम्हें एक एडवांस लेवल की टेक्निक बता देता हूँ, जिसको कि अगर तुम लोग यूज़ करोगे ना तो भाई तुम्हारी जीतने की चांसेस नाइन्टी परसेंट तक हो जाएंगे। तो भाई देखो, पहले तुम एनिमी के हेड लेवल पे अपना एम रख के फायर करते हुए पीछे आ रहे थे, पर अभी तुम्हें क्या करना है भाई, तुम्हें अपना एम एनिमी के हेड लेवल पे रखना है और तुम्हें फायर करते हुए पीछे भी आना है, पर तुम्हें लास्ट में ड्रॉप शॉट मार देना है कुछ इस तरीके से। अब देखो भाई अगर कोई बंदा तुम पे DBS लेके रश करेगा ना तो सीधी सी बात है वो अपना क्रॉस एयर ना तुम्हारे हेड लेवल पे या फिर तुम्हारी चेस्ट पे रख के चलेगा। और भाई जैसे ही तुम लोग यहाँ पे ड्रॉप शॉट मार दोगे ना भाई बंदे की शुरू की दो तीन गोलियां तो ऐसे ही मिस हो जाएंगी और भाई तुम लोग ना बंदे को आराम से नॉकआउट कर दोगे। और भाई इस वाली ट्रिक को यूज करने के बाद तो भाई तुम्हारी जीतने की चांसेस नाइन्टी परसेंट तक बढ़ जाएंगे। तो भाई अगर तुम्हारे पास एक लो एंड डिवाइस भी होगा ना तो भी तुम सामने वाले बंदे को मार दोगे, बस तुम्हारा एम अच्छा होना चाहिए। तो भाई ये तो हो गई गेम सेंस की बात कि तुम्हें किस तरीके से क्या मूव लेना चाहिए अगर तुम्हारे सामने DBS वाला बंदा है तो। पर लेकिन अब मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि भाई अगर तुम्हें पूरी वन we one fight लेनी पड़ रही है तो भाई उस टाइम पे तुम्हें मूवमेंट क्या देनी है। तो भाई सबसे पहले तो तुम ये वाली क्लिप देखो और ये गलती तो तुम्हें कभी भी नहीं करनी है। तो भाई अभी मेरे हाथ में शॉटगन है और भाई यहाँ पे ना इस कमरे में एक बंदा बैठा हुआ है, मैंने इसको एक गोली मारी बंदा नॉक, दूसरा बंदा एक जगह पे बैठा हुआ है और भाई मैंने इसको दूसरी गोली मारी और भाई बंदा नॉक। तो भाई शॉटगन ना वन टैप गन है, मतलब अगर तुम्हारी एक गोली सामने वाले बंदे को लग गई तो भाई सामने वाला बंदा नॉक है। तो भाई अगर तुम ऐसे में एक ही जगह पे बैठे हुए हो ना और भाई सामने वाला बंदा शॉटगन से पुश कर रहा है तो भाई बंदे के लिए ना बहुत ज्यादा ईजी रहेगा तुम्हें नॉकआउट करना। तो भाई सबसे बेस्ट है कि भाई शॉटगन वाले प्लेयर के अगेंस्ट ना तुम लोग जिगल मूवमेंट का यूज करो। बट सीन ये है कि भाई अगर बंदा तुमसे पांच मीटर से कम की रेंज में है तब तुम्हें शॉर्ट जिगल यूज करना है, और अगर बंदा पाँच मीटर से ज़्यादा के डिस्टेंस पे तुमसे है तो उस केस में तुम्हें लॉन्ग जिगल यूज़ करना है। क्योंकि भाई शॉटगन का बुलेट स्पीड इतना ज़्यादा होता है कि भाई अगर पाँच मीटर से ज़्यादा की रेंज में कोई बंदा शॉर्ट जिगल यूज़ कर रहा है तो भाई बहुत ज़्यादा ईजी होता है एनिमी के लिए भाई DBS चिपकाना। पर वहीं पे अगर तुम लोग लॉन्ग जिगल यूज़ करते हो तो भाई बंदे को ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है आपको ट्रेस करने में। अब यार इसी चीज़ में मैं एक और चीज़ ऐड ऑन करना चाहूँगा, भाई तुम लोगों को ना कभी भी प्रिडिक्टेबल मूवमेंट नहीं देनी है। अब गाइस जैसे कि तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो सामने से ना भाई बंदा भाग के आ रहा था और भाई मुझे पता था कि बंदा इसी जगह से बाहर निकलेगा, तो भाई मैंने वहाँ पे ना पहले ही एम करके रख लिया और भाई बंदे को एक ही गोली में नॉकआउट कर दिया।
तो भाई तुम्हें ना कभी भी प्रिडिक्टेबल मूवमेंट नहीं देना है, तुम्हें एक ऐसा मूवमेंट देना है जो सामने वाला ना भाई सोच ना सके, मतलब एक्सपेक्ट ना करियो सामने वाले बंदे ने। फॉर एग्जांपल आप लोग अचानक से ड्रॉप शॉट मार सकते हो भाई, आप लोग कभी भी एक जगह से पीक मत करो, अलग अलग जगह से पीक करके सामने वाले बंदे को मारो। इस तरह की मूवमेंट यार अगर आप लोग करोगे ना तो भाई सामने वाले बंदे को आप आराम से मार पाओगे। तो भाई अभी मैं तुम्हें कुछ एक्स्ट्रा टिप्स भी दे देता हूँ, पर भाई उससे पहले अगर तुमने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हम लोग हंड्रेड के के बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। तो भाई टिप नंबर वन ये है कि अगर तुम्हें लग रहा है कि भाई सामने वाले बंदे के पास शॉटगन है और तुम्हारे पास ग्रेनेड है तो भाई ट्राई करो कि तुम भाई नेड से ही बंदे को फोड़ दो। और भाई मैं तुम्हें एक एक्स्ट्रा टिप दे देता हूँ, भाई अगर बंदा बीस मीटर से ज़्यादा डिस्टेंस पे है ना तुमसे, तो भाई बंदे को तुम्हारे नेड पिन करने की साउंड नहीं आएगी। मतलब अगर तुम लोग बंदे के बहुत ज़्यादा क्लोज होना तो तुम बंदे से थोड़ा पीछे जाके, थोड़ा बंदे से दूर जाके भी नेट पिन कर सकते हो। इससे बंदे को नहीं पता चलेगा कि तुम लोग उसके ऊपर नेट कर रहे हो और बंदे को ना भागने तक का टाइम नहीं मिलेगा। तो भाई अपनी टिप नंबर टू ये है कि भाई अगर तुम्हारे ओपोनेंट के पास शॉटगन है ना तो तुम लोग ट्राई करो कि तुम लोग उससे लॉन्ग रेंज फाइट ही लो, क्योंकि भाई कहीं ना कहीं क्लोज रेंज में ना शॉटगन वाले प्लेयर्स के पास अपर एंड होता ही है। बाकी अगर आप लोग लॉन्ग रेंज फाइट नहीं ले सकते तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आप लोगों को शॉटगन प्लेयर्स के अगेंस्ट क्लोज रेंज फाइट कैसे लेनी है। बाकी यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.